हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं शेफ अशोक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok.
आपने लास्ट में इस दाल में छोंक का तड़का लगा देना है और तड़का लगाने के बाद आपने ढक्कन ऊपर से बंद कर देना है। ऐसा करने से आपकी जो दाल है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो आज मैं आपको बताऊंगा काली मसूर की दाल कैसे बनाई जाती है, हर वो टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आपकी जो दाल है ना खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक सौ बॉल भर के काली मसूर की दाल ली है, वेट इसका 180 ग्राम है। तो ये देखिए आपने भी ऐसी काली मसूर की दाल ले लेनी है। इसके बाद दाल को सबसे पहले आपने एक बड़े बाउल में डालना है और बाउल में डालने के बाद आपने इस दाल को अच्छे से धो लेना है। 2 से 3 पानी से अच्छे से मैश करके धोना है ताकि इसके बाहर से और डस्ट वगैरह लगी हो ना वो निकल जाए। तो दाल को यहाँ पे मैंने 2 से 3 पानी से अच्छे से धो लिया है। इसके बाद हम दाल को भिगोएंगे कम से कम आधे घंटे तक। देखिए पानी आपने इतना डालना है कि दाल अच्छे से उसके अंदर सोख हो जाए। तो आधे घंटे तक आपने दाल को भिगो के छोड़ देना है ताकि दाल थोड़ी फूल जाए। तड़के के लिए यहाँ पे मैंने एक प्याज, 2 टमाटर और 2 हरी मिर्ची ली है। प्याज, टमाटर और हरी मिर्ची को आपने फाइन चॉप कर लेना है। टमाटर की क्वांटिटी दाल में थोड़ी सी ज़्यादा रखनी होती है। फिर एक पैन लेंगे और उसके अंदर ऑयल ऐड करेंगे। रिफाइंड ऑयल का यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो ऑयल आपने इतना लेना है कि आपका जो तड़का है वो अच्छे से पक जाए। यहाँ पे क्वांटिटी ऑयल की थोड़ी ज़्यादा लग रही है तो थोड़ा सा ऑयल देखिए मैंने यहाँ पे निकाल दिया है। अब ऑयल जैसे थोड़ा हीट हो जाता है ना तो इसमें आपने 2 साबुत लाल मिर्ची डालनी है और साथ में आपने आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा डालना है। जीरे को आराम से तिड़कने दीजिए। गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है। एक हम बड़ी इलायची डालेंगे, 2 तेज़पत्ता ऐड करेंगे इसके अंदर। बड़ी इलायची और तेज़पत्ता काफ़ी अच्छा फ्लेवर देते हैं इस दाल में। और 5 से 6 आपने लहसुन की कूटी हुई कलियां डालनी है, चॉप करके डालना है। लहसुन आपने यहाँ पे कूट के डालना है। थोड़ी सी हींग डालेंगे फ्लेवर के लिए और डाइजेशन के लिए दोनों ही काम करती है हींग यहाँ पे। और साथ में आपने देखिए प्याज भी डाल देना है, लहसुन को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब गैस की फ्लेम आपने हाई कर देनी है। प्याज डालने के बाद ही आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है और हाई फ्लेम में अपने प्याज को अच्छे से तब तक पकाना है जब तक इसका कलर लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ना हो जाए। और प्याज को आपने कंटिन्यू स्टर करते रहना है, हिलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं प्याज का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देनी है और साथ में आपने इसमें बारीक कटा हुआ अदरक डालना है। और मिर्ची और अदरक को भी आपने प्याज के साथ थोड़ा सा पका लेना है। मिर्ची और अदरक को ज़्यादा नहीं पकाया जाता है, नहीं तो दाल में ना कड़वा सा टेस्ट देते हैं। तो ये देखिए आप देख सकते हैं प्याज भी अच्छे से पक चुका है, मिर्ची अदरक भी पक चुका है। इसके बाद आपने इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालना है और थोड़ा सा आपने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालना है कलर के लिए, ताकि हमारी दाल में अच्छा कलर आए। अब प्याज के साथ आपने हल्दी और मिर्ची को थोड़ा सा पका लेना है। गैस की फ्लेम आपने यहाँ पे एकदम लो रखनी है ताकि ये जले ना। तो ये देखिए थोड़ा सा पकाने के बाद आपने इसके अंदर टमाटर ऐड कर देने हैं और टमाटरों को अपने प्याज के साथ जल्दी से मिक्स कर लेना है ताकि प्याज जो है हमारा जले ना।
तो देखिए टमाटर को मिक्स कर लिया। इसके बाद आपने साथ में ही नमक डाल देना है ताकि टमाटर जो वो जल्दी से गल जाएँ और अच्छे से पक जाएँ। नमक डालने से टमाटर जल्दी गलते हैं और पकते हैं यहाँ पे। अब आपने गैस की फ्लेम फिर से हाई करनी है और हाई फ्लेम में टमाटरों को तब तक पकाना है जब तक टमाटर पकने के बाद ऑयल ना छोड़ते हैं। तो देखिए आपको दिख रहा होगा टमाटर पक चुके हैं, गल चुके हैं। आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाला है और तीखा करने के लिए यहाँ पे मैंने थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर का यूज़ किया है। अगर आप मिर्ची कम खाते हैं तो आप लाल मिर्ची पाउडर यहाँ पे स्किप कर सकते हैं। अब इन मसालों को भी आपने टमाटरों के साथ थोड़ी देर पका लेना है। ये जो दालें होती है ना, इनमें पाउडर वाले मसालों का यूज़ बहुत ही कम किया जाता है। तो देखिए मसाले भी पक चुके हैं, टमाटर भी पक चुके हैं। अब हम इसमें दाल ऐड करेंगे। तो देखिए आधे घंटे तक दाल को मैंने भिगो के रखा था, दाल हमारी फूल चुकी है। तो इसका पूरा पानी आपने निकाल देना है और पानी निकालने के बाद आपने दाल को तड़के में डाल देना है यहाँ पे। तो देखिए दाल को यहाँ पे मैंने तड़के में डाल दिया है। थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे, थोड़ा नमक मैंने पहले भी डाल दिया था, तो लगभग एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने नमक डाला है। अब दाल को आपने तड़के के साथ अच्छे से भूनना है, तब तक भूनना है जब तक दाल के अंदर जो मॉइस्चर है ना वो ख़त्म ना हो जाए। तो देखिए दाल अच्छे से यहाँ पे मैंने भून ली है। अब इसके बाद हम इसको प्रेशर कुकर में पकाएंगे। आप चाहें तो इस तड़के को पहले से ही प्रेशर कुकर के अंदर पका सकते हैं और दाल को भी आप कुकर के अंदर ही भून सकते हैं। हमारी जो गैस फ्लेम है ना वो ज़्यादा हाई रहती है, तो उससे हमारे प्रेशर कुकर में जब तड़का बनाते हैं ना तो हाथ चलते हैं। तो मैंने अलग से पैन के अंदर दाल की भुनाई करके कुकर के अंदर यहाँ पे डाल दिया है। एक सूप बॉल भर के मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। अब कितने सूप बॉल पानी के डालने हैं आपने? अगर आप एक कप दाल बना रहे हैं तो आपने पाँच कप इसमें पानी की ऐड करने हैं। ये प्रॉपर मेजरमेंट है मसूर की दाल के लिए, क्योंकि इसमें थोड़ा स्टार्च ज़्यादा होता है और थिक हो जाती है। तो देखिए मैंने यहाँ पे पाँच सूप बॉल भर के पानी के ऐड किए हैं। अब प्रेशर कुकर को ऊपर से कवर कर देंगे और एक सीटी आने के बाद आपने दाल को बारह से पंद्रह मिनट तक पकने देना है लो फ्लेम में। पंद्रह मिनट हो चुके हैं दाल को पकते हुए। अब इसकी आपने ना स्टीम निकालनी नहीं है, अपने आप स्टीम निकलेगी तो ही आपने प्रेशर कुकर का ढक्कन है तब खोलना है। तो चलिए चेक कर लेते हैं दाल पकी है नहीं पकी है। तो ये देखिए अब देख सकते हैं दाल जो वो अच्छे से यहाँ पे पक चुकी है और अच्छी थिकनेस भी दाल में आ चुकी है। तो आपने भी इस तरह से इस दाल को पका लेना है। अभी जो हमारी ब्लैक मसूर की दाल है पूरी तरह से बनके तैयार नहीं हुई है। अभी हम इसमें छोंक का तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक लेडल ली है और उसके अंदर एक बड़ा चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। घी को आपने अच्छे से मेल्ट कर लेना है। फिर इसमें एक छोटा चम्मच भर के बारीक कटा हुआ लहसुन डालना है। लहसुन को आपने मीडियम टू लो फ्लेम में अच्छे से पका लेना है। लहसुन से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर और टेस्ट आता है दालों में। तो देखिए गैस की फ्लेम यहाँ पे मैंने लो रखी है। लो फ्लेम में अच्छे से लहसुन को पका लीजिए जब तक इसमें अच्छा गोल्डन कलर ना आ जाए। बस आपका लहसुन जो है वो यहाँ पे जलना नहीं चाहिए। देखिए अच्छा कलर आ चुका है। और दो इसमें हरी मिर्ची डालेंगे। मिर्ची को अपने बीच से फाड़ के डालना है और जल्दी से आपने दाल के अंदर लहसुन का छौंक लगा देना है। ये देखिए कड़छी को ही डाल दीजिए दाल के अंदर और कुकर को आप ऊपर से जल्दी से कवर कर दीजिए ताकि लहसुन का फ्लेवर दाल के अंदर रहे अच्छे से। आप चाहें तो थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं लहसुन के साथ में अच्छा रोगन लाने के लिए। और साथ में लास्ट में आपने इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है और अच्छे से आपने तड़के को और धनिया को मिक्स कर लेना है दाल के साथ। तो ये हमारी काली मसूर की दाल जो है वो बनके तैयार हो चुकी है। इस तरह से आपने इस दाल को बनाना है। फिर आप इसका टेस्ट देखिएगा, बहुत ही टेस्टी।